कि नमस्कार किचन वीद कावेरी में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं प्राउंज सलड सबसे पहले आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है तो फटाफट फटाफट हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और प्राउंज सलड जो है हम किटो डायट के लिए बना रहे हैं लेकिन इसे जो डायट फॉलो कर रहे हैं जो प्रोटीन्स ले रहे जादा उनके लिए जो लोग बहुत हेल्थ कॉंशस है उनके लिए भी प्राउंज मैंने साफ करके उसको थोड़ा हलदी और नमक लगाके रख दिया था इसके अंदर अभी हम डालने वाले है हरा मिर्च है साथ में इसके अंदर गार्लिक लिया है थोड़ा सा जिंजर है और जीरा है ये हम ऐसा पीस के रख देते हैं ताकि कभी भी हमें काम आ सके तो इसका मैं पेस्ट ले रही हूँ एक स्पून, साथ में मैं डाल रही हूँ धनिया पौडर, इसके साथ मैं डाल रही हूँ लिम्बू का रस, जो मैंने आधा लिम्बू का रस लिया है, लाल मिर्च इस्पेमाल करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली है, और हरी मिर्च का अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं इसके जगह आप पालग भी ले सकते हैं साथ में लिया है चोटा सा ओनियन एक टमाटर काट के लिया है और हमने श्प्रिंग ओनियन लिया है इसको भी हम काटेंगे 10 मिनिट हो चुके है और प्राउंस को अच्छे स चाहते मसाला नजग गया है तो इसको अभी हम फ्राइ कर लेते हूं फ्राइ करने के लिए मैंने यह पर प्यांट रख दिया है क्योंके यह सालेड है इसके लिए हम तेल ज्यादा करेंगे इसको थोड़ा पहला लेते हैं और प्राउंस को रख देते हैं आप8 5डबार चेक कर लेते हैं लाघर तो तोड़ा हम इंटा करेंगे अब इसको भी हम तोब मेट के लिए छोड़ यो चुका होगा दोना तरब सु है करा है इसके ब्लडरा है हो चंद एलगा और इसके लिए मैं इसको घुमा रही है , हम सेन पैन का इस्तेमाल कर रहे इस के साथ में एक चमब जीरा, जीरा फ्राय हो चुका है, अभी मैंने कटा हुआ पैज डाल रहे हूं, तोकि ये सैलाड है, इसके लिए अभी हम इसे ज्यादा फ्राय नहें करेंगे, साथ में डाल गए हूँ चमाटर, इसके उपर से डाल रहे हूं में मिन्क लिवस, इसको मैं एक हफितले सवाय ह्पे टन्डिया रहे जती है सो अलु ओस स्प्रिंग उनिय पवल दाल रहा है को को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हम गैस बन कर देते हैं काला मेरी पॉडर एक चमाच साथ में स्वादा नूसर नमक से हम मिक्स कर लेंगे ऑच्छे से इसके उपड़ डालेंगे हमारे फ्राइ के हुए प्राइट के लिए मैं डाल रहा प्रॉन्सालेड हमारा तैयार हो गया है, चलो इसको प्लेटिंग कर लेते हैं, प्रॉन्सालेड तैयार है, हमने इसको ग्राणिशिंग किया है, सजाया है, फ्रेश ओनियन के साथ, देखिए इसको बनाने के लिए मुझझे स्ष्थीप 10-12 मिनिट लगे हैं, आपको ये रेसि बजाए आप घी का इस्तिमाल कीजे या तो फिर नारियल के तेल का इस्तिमाल कर सकते हैं ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो ज़रूर लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और हाँ बेल आइकान दबाना मत भूलिए ताके आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी हेल्दी टेस्टी और डिलिशिस रेसिपीज आपको देखने को मिले मिलते हैं छोटे से प्रेक के बाद कीजेंगी कावेरी में टेस्टी और हेल्थी रेसिपी के साथ धन्यवाद